नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको डिफरेंस बताने वाला हूं। यहाँ पे आपको सुजलॉन दिख रहा होगा जिसका प्राइस 6.70 चल रहा है और यहाँ पे चल रहा है सुजलॉन आरई, इसका प्राइस जो है राइट इंटाइटलमेंट है ये आपका, इसका प्राइस चल रहा है 1.25। इस दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? अगर मैं मान लो ये बाई करता हूँ सुजलॉन आरई वाला शेयर्स तो जो है क्या बेनिफिट होने वाला है और चीज़ें कैसे वर्कआउट करेंगी। तो यहाँ पे उससे पहले मैं चीज़ें आपको बता दूँ, यहाँ पे जो है सुजलॉन जो है Rights Issue निकाल रही है। Rights Issue मतलब एक्स्ट्रा शेयर होता है। कंपनी क्या करती है, जो ऑलरेडी शेयर होल्डर्स हैं उनको जो है एक्स्ट्रा शेयर्स वो डिस्काउंट रेट पे देती है। इससे जो है कंपनी को बेनिफिट क्या होता है, कंपनी को बेनिफिट ये होता है कि पहला, अगर उसे कोई Loan है या फिर कोई उसका एक्सपेंशन प्लान है तो उसके लिए वो फंड रेज कर सके अपने खुद के इन्वेस्टर से। दूसरा, बाहर से कोई इन्वेस्टर ना आए, फाइव शेयर्स मिल रहे हैं ट्वेंटी वन शेयर्स पे, मतलब आपके पास ट्वेंटी वन शेयर्स डीमैट अकाउंट में है। रिकॉर्ड डेट है आपका फोर्थ अक्टूबर का। अगर आपके पास फोर्थ अक्टूबर 2022 को 21 शेयर्स हैं सुजलॉन के, तो आपको जो है फाइव शेयर्स मिलने वाले हैं एक्स्ट्रा। यहाँ पे जो है राइट इंटाइटलमेंट है, Rights Issue के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा जिसका फेस वैल्यू टू है। यहाँ पे आपको दो बार में पेमेंट करनी है, वो चीज़ ध्यान रखना, two point five zero rupees first बार में और सेकंड टाइम में two point five zero rupees second time का जब भी पेमेंट होगा वो आपको बता देगा, उस डेट को आपको पेमेंट करना है। चीज़ें बता दूं आपको, ये जो है ध्यान रखना, ये 2.50 और ये 2.50 आपको पेमेंट करना होगा टू टाइम्स में। वन टाइम तो पहली बार आपको होने वाला है जो भी हो जाएगा, सेकंड टाइम आपको जब भी डेट अनाउंस होगा आपको पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पे चीज़ें आपको दिख रही हैं twenty five is to twenty one, मतलब ट्वेंटी वन शेयर्स पे आपको फाइव शेयर्स आपको एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं डिस्काउंट रेट पे फाइव रुपीज़ के आसपास। यहाँ पे देख लो चीज़ें मैंने बता रखी हैं, रिकॉर्ड डेट कब का है, ओपनिंग डेट इलेवेंथ का है और ट्वेंटी तक चलने वाला है ये आपका। यहाँ पे सवाल है सर मान लो मैं ये बाई करता हूँ तो यहाँ पे देखो नज़म में क्या लिखा गया है, this is temporary listed rights entitlement securities that allow you to apply for the right shares and is tradable on the exchange till October fourteen. मतलब ये फोर्टीन तक ट्रेड करेगा। If you do not apply for the rights issue by October twenty you will lose your entire investments. इसका मतलब क्या है, मान लो मैंने हंड्रेड क्वांटिटी बाई किया, एग्जांपल बोलता हूँ, हंड्रेड क्वांटिटी बाई किया, मैंने कितना पे कर रहा हूँ पैसा, मैं पे कर रहा हूँ वन ट्वेंटी रुपीज़। इसका मतलब ये नहीं है वन ट्वेंटी रुपीज़ जो है मेरे टू पॉइंट फाइव रुपीज़ में से एडजस्ट होगा, नहीं। ये जो आपका राइट इंटाइटलमेंट जो है ये उनके लिए है कि मान लो मेरे पास थाउजेंड शेयर्स थे और मान लो एग्जांपल बोलता हूँ ट्वेंटी शेयर्स पे वन शेयर्स मिल रहे हैं, मतलब टू हंड्रेड शेयर्स मेरे डीमैट अकाउंट में आ गए। अगर मुझे अप्लाई करना है तो मैं छोड़ दूंगा, मैं जाके जो है Rights Issue के लिए अप्लाई कर दूंगा। नहीं मान लो मुझे उस राइट्स को रिनाउंस करना है, मतलब बेचना है, तो मैं जो है मार्केट में बेच रहा हूँ। मार्केट में देख लो वन पॉइंट ट्वेंटी रुपीज़ के हिसाब से मैंने राइट्स बेच दिए। अब कौन खरीद रहा है राइट्स? राइट्स खरीद रहा है जिसको मैं बेच रहा हूँ, मतलब यहाँ पे मैं राइट्स बेच रहा हूँ, सेलर जो है राइट्स बेच रहा है आपका, बायर राइट्स खरीद रहा है। तो बायर्स जो है वो आपको टू पॉइंट फाइव रुपीज़ पे करेगा। कब तक से भी नहीं, आप यहाँ पे जीरोधा बोला है ट्वेंटी अक्टूबर से पहले जो है आपको राइट्स इशू के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। मतलब मतलब फर्स्ट पेमेंट जो 2.5 रुपीस का है वो आपको पे करना होगा। ये आप 1.2 रुपीज जो है एक्स्ट्रा पे कर रहे हो। यहाँ पे जो है सेलर जो है जिनके पास ये राइट्स इंटाइटलमेंट है वो सेल कर रहे हैं 1.2 रुपीज पे। यही बोल रहा है जीरोधा, अगर आपने अप्लाई नहीं किया rights issue के लिए ट्वेंटी अक्टूबर से पहले, तो जो आप पैसे पे करोगे, मान लो आपने वन थाउजेंड शेयर से बाई किया या मान लो आपने टेन थाउजेंड शेयर्स बाई किया, तो जो भी आप पैसा पे करोगे ये जो है पूरा का पूरा जो है जीरो हो जाएगा। वो चीज़ ध्यान रखना। Rights issue कैसे अप्लाई करते हैं उसका मैं अलग से वीडियो ले आऊंगा। चीज़ें आप बैंक से अप्लाई कर सकते हो, ए एस बी ए से, या फिर आपको लिंक आएगा आपके मेल आईडी पे, उस पर आप क्लिक करके डीमेट अकाउंट नंबर डाल के आप पेमेंट कर सकते हो। तो ये चीज़ ध्यान रखना। ये जो है आपका आरई जो है वो आपका ऐसा नहीं कि इसको मैंने बाई कर लिया, इसको मैं होल्ड कर सकता हूँ लॉन्ग टर्म के लिए। ये आप बाई कर रहे हो राइट्स इंटाइटलमेंट, मतलब rights issue आपको अप्लाई करना है इतने शेयर्स का, इतने शेयर्स का राइट इंटाइटलमेंट आपको ये होने वाला है। फर्स्ट पेमेंट जो है आपको टू पॉइंट फाइव रुपीज़ का जो है पे करना पड़ेगा, कब? ट्वेंटी अक्टूबर से पहले। तो चीज़ें समझ गए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो जो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।